हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों अगर आप लोग यहां पे पोको फ़ोन पर कोई भी फ़ोटो वीडियो को आप लोग यहां पे अपने फ़ोन के मेमोरी कार्ड में यहां पे डालना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग यहां पे अपने फ़ोन से फ़ोटो वीडियो को अपने फ़ोन के मेमोरी कार्ड में यहाँ पे कैसे डालेंगे, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, आप लोगों को यहाँ पे अपने फ़ोन में फ़ाइल मैनेजर को ओपन करना है। फ़ाइल मैनेजर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे इमेज दिखेगा, तो यहाँ पे आपके फ़ोन पर इमेज दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे जो भी इमेज को जो है अपने फ़ोन से एसडी कार्ड में डालना है वो इमेज यहाँ पे आप लोग सेलेक्ट कर लीजिए। मैं एग्ज़ाम्पल के लिए आपको कोई भी इमेज यहाँ पे डाल के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं सपोज़ ये वाला इमेज है, इसको मैं क्लिक करूँगा। ओके, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे मूव का ऑप्शन आता है, मूव पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली ये जो है, ये जो इमेज है वो आपके एसडी कार्ड में मूव हो जाएगा। बट आपको यहाँ पे क्या करना है, मोर पे क्लिक करना है, यहाँ से कॉपी करना है। कॉपी पे क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन पर इस तरीके से एसडी कार्ड का ऑप्शन आएगा, तो आप लोग यहाँ पे एसडी कार्ड पे क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को जो है जो भी फाइल में आपके एसडी कार्ड में जो भी फाइल रहेगा उसमें आप लोग मूव करना चाहते हैं तो आप लोग उस फाइल को सेलेक्ट करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। बट अगर आपको एक नया फाइल बनाना है तो आपको यहाँ पे मोर पे क्लिक करना है, क्रिएट फोल्डर पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको कोई भी फाइल यहाँ पे बना देना है और ओके करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे उस फाइल को जो है इस तरीके से सेलेक्ट करना है और पेस्ट करना है। जिसके बाद दोस्तों जो भी फ़ोटो आपने यहाँ पे पेस्ट किया रहेगा वो यहाँ पे आ जाएगा और ये जो फ़ोटो है वो आपके फ़ोन के एसडी कार्ड में यहाँ पे चला जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे कोई भी वीडियो और फ़ोटो को जो है अपने फ़ोन में एसडी कार्ड में यहाँ पे डाल सकते हैं।